नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे कि राजनीति विज्ञान विषय से नेट फ़र्स्ट ग्रेड कॉलेज प्रवक्ता की तैयारी कैसे करें। मित्रों, नेट नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है। ये नेट नेशनल लेवल के एग्ज़ाम में जी एस एक फर्स्ट पेपर आता है और एक राजनीति विज्ञान विषय का पेपर आता है। जी एस जो फर्स्ट पेपर का विषय आता है उसमें पचास क्वेश्चन होते हैं, उसका वेटेज या बाहर बहुत अधिक नहीं होता है। लेकिन जो राजनीति विज्ञान या विषय का पेपर आता है उसका वेटेज बहुत अधिक होता है, लगभग दो तिहाई वेटेज राजनीति विज्ञान विषय का ही होता है। इसलिए मित्रों, हमें राजनीति विज्ञान विषय की तैयारी कर नेट को आसानी से उत्तीर्ण कर सकते हैं। अब समस्या ये आती है कि नेट में क्या क्या आता है। नेट का जो पेपर सेकंड पेपर है राजनीति विज्ञान विषय का, उसमें दस यूनिट हैं। दसों यूनिट कहीं ना कहीं विभिन्न टॉपिकों से संबंधित है। हमें इन सारे टॉपिकों का गहन अध्ययन जरूरी है, क्योंकि नेट का तात्पर्य रिसर्च से है। तो रिसर्च करना है तो गहन अध्ययन करना ही होगा। इसके लिए हम कौन कौन सी पुस्तकें पढ़ें ये हम आपको अभी बताते हैं। इसके बाद फ़र्स्ट ग्रेड का जो सिलेबस है वो भी नेट की भांति मिलता जुलता ही है। कॉलेज प्रवक्ता का सिलेबस भी राजनीति विज्ञान विषय का ये नेट से मिलता जुलता ही है। अब इन तीनों परीक्षाओं में हम एक साथ कैसी स्ट्रेटजी बनाएं, व्यूह रचना बनाएं, ताकि हम तीनों परीक्षाओं की तैयारी साथ साथ कर लें। मित्रों, मैं बताता हूं कि सर्वप्रथम हमें इसका राजनीति विज्ञान का एक महत्वपूर्ण भाग है राजनीति सिद्धांत। राजनीति सिद्धांत में हमें अनेक पुस्तकों का अध्ययन करना होगा, लेकिन तीन पुस्तकें मैं आपको बता रहा हूं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। पहली ओ पी गाबा, दूसरी ज्ञान सिंह संधू, तीसरी एस पी वर्मा। ये तीनों पुस्तकें बेसिक किताबें मानी जाती हैं राजनीति सिद्धांत की, और अधिकांश इन तीनों परीक्षाओं में जो क्वेश्चन भी आते हैं, प्रश्न भी आते हैं, वो राजनीति सिद्धांत से सर्वाधिक होते हैं। इसलिए हमें राजनीति सिद्धांत का अध्ययन करने के लिए इन तीन विषयों, तीन पुस्तकों का अध्ययन करना आवश्यक है। लेकिन मित्रों, इन तीन पुस्तकों को भी हम कैसे पढ़ें मैं ये भी बता देता हूँ। सर्वप्रथम हम एक एक टॉपिक को लें, जैसे परंपरागत दृष्टिकोण ले लिया, उसको ओ पी गाबा पुस्तक में से पढ़ा, फिर ज्ञान सिंह संधू में से पढ़ा, फिर हम एस पी वर्मा से पढ़ते हैं। तत्पश्चात हम प्रैक्टिस सेट लेकर इन तो इस टॉपिक का पूरा प्रयास करते हैं, अभ्यास करेंगे कि ताकि हम परीक्षा में सफल हो सकें। तो उसके जैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, पुराने नेट के पेपर में क्या राजनीति विज्ञान में आया है, फ़र्स्ट ग्रेड में क्या आया है और कॉलेज प्रवक्ता में क्या आएगा। आप तीनों में ही देखेंगे कि लगभग मिलते जुलते क्वेश्चन ही आते हैं। तो आप टॉपिक वाइज अध्ययन करना है, फिर परंपरागत दृष्टिकोण के बाद व्यवहारवाद को तीनों पुस्तकों से अलग अलग पढ़ना है, फिर प्रैक्टिस सेट पर जाना है, ऐसे न्याय टॉपिक को तीनों पुस्तकों से अलग अलग पढ़ना है, फिर प्रैक्टिस सेट पर जाकर प्रैक्टिस करनी है। तो इस प्रकार से राजनीति सिद्धांत का काफ़ी आप गंभीर अध्ययन कर लेंगे। जब राजनीति सिद्धांत आप तीनों पुस्तकों से पढ़ लें, तत्पश्चात आप विकीपीडिया की भी सहायता ले सकते हैं। आप ऑनलाइन नेट पर जाकर कि न्याय विषय पर किस किस विद्वान ने क्या क्या विचार व्यक्त किए हैं राजनीति विज्ञान के विद्वान ने, तो आप उसको भी अपना ज्ञान में सम्मिलित कर सकते हैं। लेकिन मित्रों, ये स्टेप बाय स्टेप ही होगा। दूसरा महत्वपूर्ण टॉपिक है राजनीति विज्ञान में पश्चिमी राजनीति विचारक। राजनीति सिद्धांत के बाद पश्चिमी राजनीति विचारक सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है। मित्रों, उपयुक्त तीनों परीक्षाओं के लिए हमें पश्चिमी राजनीति विचारक का अध्ययन कैसे करना चाहिए, ये मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ। मित्रों, पश्चिमी राजनीति विचारक का अध्ययन करने के लिए हमें सबसे पहले उस विचारक की जीवनी का अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि उसकी जीवनी में ही उसके विचार निहित हैं। जैसे उदाहरण देते हुए मैं कहता हूँ, प्लेटो न्याय का अध्ययन करता है। प्लेटो न्याय का अध्ययन इसलिए करता है क्योंकि उसने अन्याय देखा था, वह अन्याय को दूर कर न्याय की स्थापना करना चाहता था। इसी प्रकार हम होब्स का जीवन देखें तो उसने गृह युद्ध को देखा था, यार गृह युद्ध अर्थात की अव्यवस्था को देखा था, इसलिए व्यवस्था को बनाए रखने के लिए वो निरंकुश राजतंत्र का समर्थन करता है। कि जितने भी विचारक हैं, हम सभी विचारकों का अध्ययन कर, उसकी जीवनी का अध्ययन कर, उसके विचारों के बारे में निष्कर्ष निकाल सकते हैं। लेकिन मित्रों, नेट, फ़र्स्ट GRADE और कॉलेज प्रवक्ता जैसी बड़ी परीक्षाओं के लिए हमें इन एक एक विचारक का गहन अध्ययन करना आवश्यक है। तो हमें कैसे अध्ययन करना चाहिए, थोड़ा सा मैं बताता हूँ आपको कि सर्वप्रथम एक एक पुस्तक से हमें अलग अलग सारे सारे विचारकों को पढ़ना होगा। जैसे प्लेटो पहले पी डी शर्मा में से देखा, फिर मेरी पुस्तक में से देखा, फिर जे पी सूद में से देखा। अब तीनों पुस्तकों में पढ़ने के बाद फिर आप प्रैक्टिस सेट पर जाएंगे, प्रैक्टिस सेट पर सारे प्रैक्टिस कर क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन करने के बाद फिर आप विकिपीडिया के माध्यम से कुछ नवीन विचार हैं या आज के विद्वानों ने इन विद्वानों पर जो अध्ययन किया है तो वो भी आप अध्ययन भी सम्मिलित करेंगे। तत्पश्चात ही आपके पश्चिमी राजनीतिक विचारक टॉपिक कंप्लीट हो पाएंगे। तो मित्रों, पश्चिमी राजनीतिक विचारक जितने भी आपके सिलेबस में हैं तो वो सारे थिंकर भी मिलते जुलते हैं। जो नेट में हैं वो फ़र्स्ट GRADE में भी हैं और वो कॉलेज प्रवक्ता में भी है। एक दो विचारकों का अंतर हो सकता है, तो आप उसको अपने अध्ययन में सम्मिलित कर सकते हैं। तो जैसे फ़र्स्ट GRADE में ग्यारह विचारक हैं तो नेट में पंद्रह विचारक हैं, कॉलेज प्रवक्ता में तेरह चौदह विचारक हैं, तो संख्या दो चार का अंतर है। तो आप सारे विचारकों का अध्ययन कर अपने ज्ञान को मजबूत कर सकते हैं और सभी प्रकार के क्वेश्चन हल कर सकते हैं। तीसरा टॉपिक जो मित्रों इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है वो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति एक व्यापक और गहन विषय है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के मेनली दो भाग हैं, सैद्धांतिक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और व्यवहारिक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। सैद्धांतिक में तो यथार्थवादी सिद्धांत, आदर्शवादी सिद्धांत, व्यवस्था सिद्धांत, ये सारे टॉपिक आते हैं। इसके लिए हमें मित्रों तपन बिस्वाल की किताब और महेंद्र कुमार की पुस्तक पढ़नी चाहिए। तपन बिस्वाल और महेंद्र कुमार की पुस्तक, इसके माध्यम से हम उसका सैद्धांतिक भाग जो है वो आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन मित्रों सैद्धांतिक भाग के साथ साथ हमें व्यवहारिक भाग भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का पढ़ना होगा और ये काफ़ी व्यापक है, वर्तमान से जुड़ा हुआ है। वर्तमान में क्या क्या अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हैं वो व्यवहारिक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में आती हैं। इसमें पुस्तकें तो कुछ काम करते हैं, लेकिन पुस्तकों से अधिक आज की पत्र पत्रिकाएं ज़्यादा काम करती हैं। अब जो विद्यार्थी पत्र पत्रिकाओं का अध्ययन ज़्यादा करता है वो इस भाग में से एक प्रश्न भी अधिक हल करता है। तो मित्रों, व्यवहारिक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन करने के लिए हमें तपन बिस्वाल, वर्ल्ड फोकस, दर्पण, दृष्टि जैसी पत्रिकाएं पढ़नी होंगी। साथ में मेरी पुस्तक भी आप देख सकते हैं वैश्विक परिदृश्य वाली, वो भी पढ़ सकते हैं। लेकिन मित्रों, इसमें व्यवहारिक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सबसे महत्वपूर्ण पत्र पत्रिकाएं हैं, यानी कि आपको वर्ल्ड फोकस और दर्पण और दृष्टि जैसी पत्रिकाओं और न्यूज़पेपर पर अधिक निर्भर करना होगा। तो आप जितना अध्ययन करेंगे आपका ज्ञान उतना अधिक मजबूत होता जाएगा। तो आप अधिक से अध्ययन अधिक से अधिक अध्ययन कीजिए पत्रिकाओं का, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का, तो आपका ज्ञान और प्रश्न गहन दोनों मजबूत होता जाएगा। मित्रों, इसके बाद अगला टॉपिक राजनीति विज्ञान से संबंधित है, तुलनात्मक राजनीति से। तुलनात्मक राजनीति नेट, फ़र्स्ट ग्रेड, कॉलेज प्रवक्ता तीनों में क्वेश्चन इसके भी काफ़ी आते हैं। इसके टॉपिक कौन कौन से हैं कुछ मैं आपको बता देता हूं। जैसे मित्रों, आपने सुना होगा व्यवस्था सिद्धांत, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक सिद्धांत, राजनीति विकास की अवधारणा, राजनीति आधुनिकीकरण की अवधारणा, राजनीति संस्कृति की अवधारणा, राजनीति दल, दबाव समूह, प्रतिनिधित्व प्रणालियाँ, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये सभी विषय तुलनात्मक राजनीति से संबंधित हैं। तो तुलनात्मक राजनीति का अध्ययन करने के लिए मैं आपको कुछ पुस्तकें बताता हूँ, सी बी गेना, जोहरी और साथ में विकीपीडिया। विकीपीडिया हम कहाँ प्रयोग करेंगे मित्रों? हम जब विभिन्न देशों के संविधानों का अध्ययन करेंगे उस समय हम विकीपीडिया का प्रयोग कर सकते हैं। अर्थात आप ऑनलाइन जाकर विकीपीडिया पर जाकर किसी देश के संविधान के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो विशेषकर कि चीन, जापान, इंग्लैंड, अमेरिका, स्विट्जरलैंड आदि, कनाडा, इन देशों के संविधानों के बारे में जानकारी प्राप्त कर इस भाग को आप अपना मजबूत कर सकते हैं। तो तुलनात्मक राजनीति के भी एक व्यापक विषय है। इसका अध्ययन करने के लिए मित्रों आपको पाँच या दस देशों के संविधानों का अध्ययन करना होगा। साथ में इन पुस्तकों से बेसिक जानकारी भी प्राप्त करनी होगी, तभी जाकर आप नेट, फ़र्स्ट ग्रेड, कॉलेज प्रवक्ता जैसी परीक्षाएं उत्तीर्ण कर सकते हैं। इसके बाद मित्रों अलग अगला टॉपिक जो है वो भारतीय संविधान है। भारतीय संविधान और भारतीय राज व्यवस्था। अब भारतीय संविधान और राज व्यवस्था का अध्ययन करने के लिए हमें कुछ बेसिक पुस्तकों का अध्ययन करना होगा। सबसे पहले मैं सबसे सरल पुस्तक सुभाष कश्यप के बारे में बताता हूँ। सुभाष कश्यप की पुस्तक हमें पढ़नी चाहिए क्योंकि वो काफ़ी सरल पुस्तक है। इस पुस्तक को पढ़ने के बाद हमें नारंग, लक्ष्मीकांत जैसी पुस्तकें पढ़नी चाहिए। जब ये पुस्तकें हम कंप्लीट कर लें, दो तीन बार पढ़ लें, उसके बाद हमें बेयर एक्ट पर आना होगा, यानी कि मूल संविधान की प्रतिलिपि पर आना होगा। मूल संविधान की जो प्रतिलिपि बेयर एक्ट है उसकी भाषा थोड़ी टिपिकल है, हिंदी में भी अंग्रेजी में भी, लेकिन जब आप इन पुस्तकों को पढ़ लेंगे तो आप आसानी से बेयर एक्ट की भाषा को भी समझ सकते हैं। तो तत्पश्चात आप बेयर एक्ट के माध्यम से भी संविधान को पढ़ सकते हैं। तो मित्रों, आप काफ़ी हद तक भारतीय संविधान और भारतीय राज व्यवस्था को तैयार कर सकते हैं। इसके बाद मित्रों, भारतीय संविधान में कुछ व्यवहारिक प्रश्न भी आते हैं, आजकल की घटनाएं भी आती हैं। इन आजकल की घटनाओं को आप पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से तैयार कर सकते हैं। मित्रों, नेट और <clears throat> फ़र्स्ट GRADE और कॉलेज प्रवक्ता में देखते हैं, तीनों परीक्षाओं में फ़र्स्ट GRADE और कॉलेज प्रवक्ता में तो ये पांच टॉपिक ही सम्मिलित हैं, मेनली ये पांच भाग ही सम्मिलित हैं। लेकिन जब हम नेट की परीक्षा की तैयारी करते हैं तो हमसे लोक प्रशासन के बारे में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लोक प्रशासन को अध्ययन करने के लिए मित्रों हम अवस्थी एंड महेश्वरी की पुस्तक पढ़ सकते हैं। मैंने भी एक सार गर्भित पुस्तक निकाली है, उसका अध्ययन करके भी आप लोक प्रशासन की तैयारी कर सकते हैं। मित्रों, इन छह टॉपिक के अलावा एक टॉपिक और है जो हमारा सामान्य टॉपिक है, भारतीय राजनीति विचारक। वो तीनों परीक्षाओं से संबंधित है। भारतीय राजनीति विचारक वैसे तो हम स्वतंत्रता आंदोलन और विभिन्न घटनाओं से समझ जाते हैं, फिर भी उनके विचारों का गहन अध्ययन करने के लिए हम कुछ पुस्तकें भी पढ़ सकते हैं, जैसे पुरुषोत्तम नागर आदि की पुस्तक पढ़ सकते हैं। लेकिन मित्रों, जब हम स्वयं भारतीय हैं, अपने पूर्वजों को और विद्वानों को भी समझने में कठिनाई करते हैं, तो मेरा मानना है कि हम ढंग से पढ़ नहीं पाते हैं। इसलिए मित्रों कि हमें भारतीय राजनीति विचारक तो पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से, स्वतंत्रता आंदोलन के माध्यम से और विभिन्न प्रकार की न्यूज़ के माध्यम से उनका अधिक से अधिक गहन अध्ययन कर लेना चाहिए। तो मित्रों, अगर आप ये सभी प्रयास कर लेते हैं तो आप तीनों परीक्षाओं की तैयारी एक साथ कंप्लीट कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आपसे विदाई चाहता हूं। धन्यवाद।